आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि YBY ने किस तरह का KYC का आपडेट दिया है यहाँ पर KYC का आपडेट यह तीन दिन हो चुका है आज आज 12 अगस्त को KYC का आपडेट लास्ट बोल रहा है और यहाँ पर क्या लिखा है आप एक बार देख ले अब यहाँ पर देखते हैं क यह वाईपरों सरकार की अनुपालन आवाशकता का अनुपालन करने के लिए आपके खाते KYC सत्यापन की आबशकता है यानि कि KYC करने का ज़रुरी है तो इसले यहाँ पर दिया हाँ ₹- कि KYC की विदी जो नंबर-1 ंपर है KYC प्रमानिकरण पूरा करने के लिए 6,000 का रिचार्ज करने के लिए आपको स्वयम के खाते का यूपियाई खाते का उपयव करें स्वयम का एकाउंट होना चाहिए आपका और वहां से यूपियाई से आप पेमेंट कर सकते हो दूसरा नंबर लिखते हैं सत्राइबन का समय 9 आगस्ट से 11 तक तो क्यावाई से करने का टाइम खतम हो चुका है 11 आगस्ट लेकिन 12 आगस्ट तक का टाइम पोस्ट पन किया था अब तीन नमबर में है जिन उपयकरते हों का निया समय पर क्यावई से पूरी नहीं किये उनके लिए हम आपकी बित्तिय जानकारी को YBY में सिक्रोनाइज करेंगे सरकार कर प्राधिकरन और बैंक आपका बैंक फ्री जो जाएगा और आपका क्रेडिट प्रभावित हो जाएगा इस तरह का ये लिखते हैं समझ रहे हो ना आप चार नमबर पे अतिद्यव के लिए आपको अपने बैंक खाते और YBY खाते को समय नस्तिती में लाने के लिए 10% करका भुक्तान करना होगा और अपने प्रतक्च बरिष्टों के के वाईसे प्रभावाणी करन पूरा करने का आगरा करें और चे नमबर में लिखता है कि 12 अग आपका फोन नमबर और बैंक जारंकारी प्रकाशित करेंगे फिर आट नमबर में लिखता है जिन उपयो करताओंने के वाईसे शत्यापन पूरा कर लिए है वे 12 अगस्ट को समय ने रोप से पैसे निकाल सकेंगे अधिक्तम निकासी रासी 3 लाख रुपे तक होगी प्रमा वाईसे आपको भरना है या नहीं बरना है वह आपके उपर है कहीं पर भी पैसे लगाने से पहले दो बार सोच ले आपका मेहनत का पैसा कहीं जाना नहीं चाहिए और जो आपने कमाए हुए पैसे को गवाना भी नहीं चाहिए तो इस तरह का यहां पर संदेश दिया है वा